Hello everyone, welcome to a brand new video. और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम एक website को होस्ट कैसे करते हैं। अब इसमें मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप डोमेन कैसे परचेस करोगे, होस्टिंग कैसे करोगे, वहाँ पे फाइल्स कैसे अपलोड करोगे। तो सिर्फ होस्टिंग नहीं बल्कि पूरा प्रोसेस। अगर आपने website आपके कंप्यूटर पे बना रखी तो उसको इंटरनेट पर कैसे ले जाना है और एक डॉट कॉम वाली जो website होती है उसको कैसे बनाना है, ठीक है। तो पूरा देखना, आराम से देखना। ये आखिरी वीडियो आपको लगेगी, ये आखिरी वीडियो आपको देखना होगी, इसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है और आप होस्टिंग करना सीख जाएंगे, ठीक है। अब सबसे पहले हम समझते हैं यार कि होस्टिंग में हमको क्या चीज़ों की ज़रूरत लगेगी, ठीक है। तो बेसिकली होस्टिंग में आपको दो चीज़ों की ज़रूरत लगेगी, ठीक है। थिकनेस थोड़ी सी मैं इसकी यहाँ से इंक्रीज़ करूँगा। फर्स्ट थिंग है डोमेन, ठीक है, प्लस होस्टिंग। ये दोनों चीज़ें आपको परचेस करनी पड़ेगी, है ना। अब यार ये होता क्या है, डोमेन और होस्टिंग होता क्या है। अब मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूँ। होस्टिंग को आप इस तरीके से समझो कि होस्टिंग एक घर की तरह है, ठीक है। होस्टिंग एक घर की तरह है और ये ऊपर जो डोमेन होता है, ठीक है, ये जो डोमेन होता है ये होता है एड्रेस की तरह। तो मैं कुछ भी यहाँ दे, डाल देता हूँ, one two three Vasant Kunj Delhi, ठीक है। तो आपका जो डोमेन होता है ना वो एक एड्रेस की तरह होता है, होस्टिंग आपके घर की तरह होता है। तो अब इसको इस तरीके से समझिए, मैं बोलता हूँ यार किसी को कि आ, मेरे को आ, आपको ये चीज़ अगर लेनी है तो घर पे रखी हुई है, ठीक है। तो से फॉर एग्जांपल एक पार्सल है, है ना, ये पार्सल वहाँ पे रखा हुआ है। अब मैं बोलता हूँ कि वो घर पे रखा हुआ है, आप घर से ले लो। तो सामने वाला बोलेगा कि भाई घर कहाँ है, तो मैं बोलूँगा ये उसका एड्रेस है, ठीक है। तो सिमिलरली आपकी जो वेबसाइट्स की फाइल्स होती हैं, है ना, वेबसाइट्स की जो फाइल्स होती है वो रखी होती है इस घर के अंदर। आ रही बात समझ में? और उसका एड्रेस होता है ये वाला। तो डोमेन हमारे केस में जो भी आपका डोमेन है, जैसे मेरी website है rajdeepdhakad dot com, ये है डोमेन, ठीक है। और website और मेरा जो फाइल्स है वो कहाँ रखी होगी, होस्टिंग रखी होगी। तो आपको डोमेन भी परचेस करना होता है और होस्टिंग भी परचेस करनी होती है। इतना क्लियर है, इतना समझ में आया? ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम देखेंगे कि हम डोमेन कैसे परचेस करते हैं, ठीक है। That will be our first step कि हम डोमेन को कैसे परचेस करते हैं। डोमेन रजिस्टर करने के लिए आपको जाना है इस website पर, Crazy Domains dot in. Description में एक लिंक है, उसको भी आप क्लिक करके यहाँ पर पहुँच सकते हो। आपको डॉट कॉम पर नहीं जाना है, आपको डॉट इन पर जाना है, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा जो काम होता है वो होता है हमारा डोमेन ढूंढने का काम, ठीक है। सबसे पहले हमें चेक करना होता है कि हमारा डोमेन अवेलेबल है भी या नहीं, या फिर जो डोमेन हम खरीदना चाह रहे हैं वो डॉट इन में अवेलेबल है, डॉट कॉम में अवेलेबल है या कोई और दूसरे उसमें अवेलेबल है। तो मैं यहाँ जाता हूँ और सर्च करता हूँ हिंदी आ, नहीं, I love Hindi tech tutorials dot com, ठीक है, स्पेलिंग सही लिखी मैंने, Hindi tech tutorials dot com, ठीक है। मैंने किया सर्च और मैं अगर यहाँ पे सर्च करता हूँ, it will going to search the database और यहाँ पर ये मुझे रिजल्ट दे देगा कि हाँ ये अवेलेबल है। अगर मैं इसे पाँच साल के लिए परचेस करता हूँ तो मुझे सिक्स फोर्टी नाइन पर ईयर पर मिलेगा, ठीक है। बट मुझे पाँच साल के लिए नहीं चाहिए, मुझे वन ईयर के लिए चाहिए, ठीक है। तो ये वन ईयर के लिए फिर आपको वन फोर्टी नाइन देना होगा। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको दो साल के लिए चाहिए, तीन साल के लिए चाहिए, पाँच साल के लिए चाहिए या दस साल के लिए चाहिए, जितना आप चाहो यहाँ पे उसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो मुझे इनिशियली वन ईयर के लिए ही चाहिए और तो मैं यहाँ से वन ईयर सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब I love Hindi tech tutorials तो मुझे मिल गया। मैं चाहता हूँ उसको वापस से सर्च करना, तो मैं यहाँ पे सर्च अगेन कर सकता हूँ और I love Hindi tech tutorials dot com में सर्च करता हूँ, ठीक है। कॉम तो हमने किया था, लेट्स सर्च डॉट इन, ठीक है। तो मैं डॉट इन करूँगा तो भी ये अवेलेबल हो जाएगा, है ना। मैं अगर नीचे आऊँगा तो मुझे ये डॉट इन यहाँ पे मिल रहा है, है ना। देखो दो साल के लिए मैं इसे यहाँ से ऐड कर सकता हूँ। लेकिन मान लो कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, तो अगर आप Hindi Hindi tech tutorials dot com search करोगे, ट्यूटोरियल्स, ठीक है, डॉट कॉम सर्च करोगे तो ये आपको अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है। Already registered, you can get it on back order. आ रही बात समझ में? तो ये ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो ये आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आप डॉट ऑनलाइन डॉट शॉप ये सारी चीज़ें ले सकते हो। तो हमेशा ध्यान रखना है, कोशिश यही करो कि आपको डॉट कॉम मिल जाए। अगर आप कोई कमर्शियल काम कर रहे हो तो आपको डॉट कॉम मिल जाए या फिर डॉट इन ले सकते हो। इसके अलावा और कोई डोमेन्स जो हैं डोंट गो फॉर इट, है ना। तो ये आपको नहीं मिलेगा, ये आपको चेक भी करना है, है ना। तो आप यहाँ से चेक कर लो और जो भी आपको, अब मुझे I love Hindi tech tutorials वाला चाहिए था, डॉट कॉम चाहिए था, है ना, dot com add to cart कर देता हूँ, ठीक है। ऐड टू कार्ट कर दिया, मतलब कि कार्ट में वो ऐड हो गया, है ना। अब ठीक है, तो यहाँ से आपको सर्च करना है और ऐड करना है जो भी डोमेन आपको चाहिए। अब एक दो तीन चार पाँच बार इसको क्रॉस चेक ज़रूर कर लेना, क्योंकि बहुत बार स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है और फिर वही आपको लेना होता है, ठीक है। तो इसको दो तीन बार देख लेना कि जो आप करने जा रहे हो वो सही है या नहीं, ठीक है। तो मैं इसको हटा देता हूँ। अब यहाँ पर मेरे पास ये मेरा डोमेन आ गया है जो मैंने सिलेक्ट किया था, I love Hindi tech tutorials dot com. अब यहाँ से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो, two years, three years, five years, जितने साल के लिए आपको लेना है। मैं एक साल के लिए रजिस्टर इसको करना चाहूँगा, मैंने एक साल के लिए रजिस्टर कर लिया। मुझे जाना है कार्ट पर। अगर ये ये आपके पास ऑप्शन इस तरीके से दिखता है तो आप जाओ कार्ट पर और गो टू कार्ट करना है, ठीक है। क्या करना है? गो टू कार्ट करना है। गो टू कार्ट आप करोगे तो आप इस पेज पे आ जाओगे। अब यहाँ पे आपको three month website builder free मिल रहा है। अब आप website बिल्डर क्या होता है? Website बिल्डर होता है क्लिक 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 करके आप website बना सकते हो, जो कि मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता हूँ। इस चैनल पे हम वेब डेवलपमेंट सिखाते हैं, हम वेब डेवलपर्स को बनाते हैं और वेब डेवलपर्स ऐसे क्लिक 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 करके website नहीं बनाते हैं। We are the real developers और हम कस्टम कोडिंग करके website बनाते हैं। तो इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फ्री में मिल रहा है तो हम भारतीय नागरिक हैं तो फ्री में कुछ भी मिलता है तो हम रख लेते हैं, है ना। तो इस तरीके से फ्री में रख लो। और I love Hindi tech tutorials dot online भी आपको फ्री में मिल रहा है, तो ये भी फ्री में रख लो, इसका कोई चार्ज नहीं लगेगा। एट फोर्टी नाइन यहाँ पे दिखा रहा है, तो ये एट फोर्टी नाइन ही आपको पे करना है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आप इसे पे सिक्योरली कर दो, ठीक है। अब ये लॉग इन करने का बोलेगा या फिर आपको साइन अप करना है, तो आपका अगर अकाउंट नहीं है तो आपको साइन अप पर क्लिक करना है यहाँ पे, ठीक है। तो आप साइन अप कर लो। साइन अप करना बहुत ईजी है, मैं वो नहीं बताऊंगा। आपको ईमेल, पासवर्ड, नेम डालना है बस, या फिर आप गूगल से साइन अप कर साइन अप कर सकते हो। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लॉग इन एंड कंटिन्यू कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैंने इसको लॉग इन एंड कंटिन्यू कर लिया है। मैं कंटिन्यू ऑर्डर पे यहाँ पे क्लिक करूँगा, ठीक है। और कंटिन्यू ऑर्डर, अब ये होस्टिंग ऐड करने का बोल रहा है, हमें यहाँ से होस्टिंग ऐड नहीं करनी है। कंटिन्यू ऑर्डर मैं यहाँ पे करूँगा, ठीक है। I love Hindi tech tutorials public domain free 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 जो भी हमें मिल रहा है सब ले लो। ये देख लो टोटल ऑर्डर आपका कितना है। यहाँ पे आप पेपाल या फिर क्रेडिट कार्ड से या डेबिट कार्ड से आप यहाँ पर आपका परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड नंबर डालना है, कार्ड एक्सपायरी आपको यहाँ पे डालनी है, ईयर डालना है, और आपका ये जो भी आपकी पेमेंट इन्फॉर्मेशन है ये आप डालकर यहाँ पे पे एंड एक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं ये परचेस नहीं करूँगा, मेरे पास ऑलरेडी ऐसे डोमेन्स हैं जो मैं परचेस कर चुका हूँ, तो that's why I am not gonna purchase it, ठीक है। तो जब आपकी परचेस कंप्लीट हो जाएगी तब फिर आपको क्या करना है, आपके अकाउंट पे जाना है। तो मैं जाता हूँ Crazy Domains डॉट इन और मैं जाता हूँ अपने, अब मैं लॉग्ड इन हूँ, अगर आप लॉग इन नहीं हो तो आपको लॉग इन करना पड़ेगा। मैं जाऊँगा डोमेन्स में, सॉरी विजिट माई अकाउंट में, ठीक है। ऊपर क्लिक करके विजिट माई अकाउंट पे मैं क्लिक करूँगा, ठीक है। ये लॉगिन कर रहा है। अब यहाँ पर मेरे सारे डोमेन्स दिखाई देंगे, ठीक है। तो मैं डोमेन्स पर क्लिक करता हूँ तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर मेरे जितने भी डोमेन्स हैं वो सारे डोमेन्स यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो अभी के लिए हम जो डोमेन यूज़ करेंगे वो करेंगे ये वाला डोमेन, ठीक है। ये मेरे अंकल के लिए मैंने लिया था, उनकी फर्म है, उनके लिए मैंने डोमेन परचेस किया था, तो इसको मैं आपको होस्ट करके दिखाऊंगा, है ना। तो जैसे I love Hindi tech tutorial purchase किया था, सेम मैंने परचेस किया, उसके बाद यहाँ पर कोई भी प्रोसेस नहीं की है, तो मैं यहाँ पर आपको इसको करके दिखाऊंगा, ठीक है। विद्युत मालाकर डॉट कॉम, अब यार ऐसा है कि Crazy Domains से लेना ज़रूरी नहीं है, और भी बहुत सारे वेबसाइट्स है। कुछ वेबसाइट्स के मैं आपको नाम बता देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए नेमचीप डॉट कॉम हो गया, गो डैडी डॉट कॉम हो गया, बिग रॉक डॉट इन हो गया, वहाँ से भी आप परचेस कर सकते हो, कोई डिफरेंस नहीं है। थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा तो वो मैं आपको, कोई बड़ी चीज़ नहीं, वो आप कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ डोमेन्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ डोमेन्स हो जाएगा। अब इस डोमेन को हमें रजिस्टर करना है, आगे बात समझ में। अब आपको होस्टिंग परचेस करनी है। यहाँ तक का हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब आपको होस्टिंग परचेस करनी है। होस्टिंग परचेस करने के लिए हम यूज़ करेंगे होस्टिंगर डॉट इन का, ठीक है। This is the best hosting service out there. मैं खुद इसको पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ और इनकी सर्विस बहुत अच्छी है, ठीक है। तो आपको होस्टिंगर डॉट इन पे जाना है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, आप वहाँ भी क्लिक करके इस website पर जा सकते हो। यहाँ पर आपको होस्टिंग पर क्लिक करना है और शेयर्ड वेब होस्टिंग पर क्लिक करना है। अब देखो बहुत तरह की होस्टिंग होती है, है ना। शेयर्ड वेब होस्टिंग होती है, क्लाउड होस्टिंग होती है, वर्डप्रेस होस्टिंग होती है, वीपीएस होस्टिंग होती है, माइनक्राफ्ट होस्टिंग होती है। अब ये क्लाउड होस्टिंग, वर्डप्रेस, वीपीएस ये बड़ी वेबसाइट्स के लिए है। अगर आपकी website पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, बहुत ज़्यादा लोड है, तब आप इसको यूज़ करते हो। अदरवाइज आपको शेयर्ड वेब होस्टिंग में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। मैंने क्लिक किया तो ये पेज खुला। अब देखो इसके अंदर बहुत सारे पैकेजेस हैं, ठीक है। ये आपको 59 पर मंथ का पड़ेगा, ये आपको one double one one nine का पर मंथ का पड़ेगा, ये 219 का पर मंथ का पड़ेगा, है ना। तो इसमें आप एक website होस्ट कर सकते हो, एक ईमेल और इतने आपके मंथली विजिटर्स हो सकते हैं। तो अगर आप सिंगल डोमेन, अगर एक website का मतलब है एक ही डोमेन आप यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, तो जो डोमेन हमने यहाँ पे परचेस किया है वो डोमेन आप यहाँ पर सिर्फ एक डोमेन यहाँ पर होस्ट कर सकते हो। आ रही बात समझ में? अगर ये वाला प्लान हम लेते हैं तो यहाँ पर हम 100 वेबसाइट्स होस्ट कर सकते हैं, 100 ईमेल अकाउंट्स होस्ट कर सकते हैं, unlimited monthly visitors, WordPress acceleration और ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं यहाँ पर, ठीक है। अब हम क्या चूज़ करेंगे, अगर आपकी सिंगल website है और अगर आप एक सिंपल सी website बना रहे हो तो ये आपके लिए बहुत है, इसके लिए अगर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक से ज़्यादा website अगर आपको होस्ट करना है, मल्टीपल डोमेन अगर आपको होस्ट करना है, तो आपको फिर इसके लिए जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे 59 दिखा रहा है, लेकिन ये 59 आपको तब पड़ेगा जब आप 3-4 साल के लिए लोगे, लेकिन हम तो एक साल के लिए लेंगे तो ये आपको करीब 100 रुपये पर मंथ पे पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप ये वाला लोगे एक साल के लिए तो करीब 200 रुपये पर मंथ पे पड़ेगा। हम आगे आपको मैं और इसके प्लान्स बता देता हूँ, ठीक है। अब हमें ये वाला प्लान चाहिए, मैं इसे कर लूँगा ऐड टू कार्ट, ठीक है। तो मैंने इसको ऐड टू कार्ट कर लिया। अब मैं शॉपिंग कार्ट पे चला गया, ठीक है। अब आ, मुझे ये दिखा रहा है 59 मंथ्स के लिए, है ना, सिंगल वेब होस्टिंग 59 मंथ्स के लिए आ, दिखा, सॉरी हाँ 48 मंथ्स के लिए दिखा रहा है 59 में, लेकिन भैया हमको इतने लंबे समय के लिए नहीं चाहिए, हमको सिर्फ 12 मंथ्स के लिए चाहिए।
तो ये आपको 99 रुपीज़ पर मंथ पड़ेगा। तो single web hosting, S S L certificate आपका नहीं है यहाँ पे, टैक्सेस एंड फीस है। यहाँ पे आप कूपन कोड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर ये वाला कूपन कोड यूज़ करते हो, Hindi Tech, ये मेरा कूपन कोड है, तो इसको आ, इसमें आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो जो भी डिस्काउंट होगा बेस्ट, वो डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो मेक श्योर कि आप ये कूपन को यहाँ पर यूज़ करो, ठीक है। तो ये आपको कूपन मिल जाएगा। तो अगर सिंगल website होस्ट कर रहे हो तो ये बहुत है, अगर आपको मल्टीपल website होस्ट करना है तो आप फिर वो प्लान ले सकते हो। फिर आपको फाइनली क्या करना है, इसको यहाँ पर चेकआउट करना है, ठीक है। अब ये आपसे अकाउंट बनाने के लिए बोल सकता है, मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए इसने बोला नहीं। आपको सिंपली वही करना है, ईमेल आईडी पासवर्ड डालना है। यहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, आप यूपीआई से कर सकते हो, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हो, आप debit card credit card use कर सकते हो, net banking, PayPal, Google Pay, ठीक है, बहुत सारे आपके पास यहाँ पर ऑप्शन होते हैं। अब आप इसको पूरा पेमेंट कर लो। पेमेंट करने के बाद आपका जो होस्टिंग अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। अब होस्टिंग अकाउंट आपका एक्टिवेट हो जाता है, उसके बाद आपको क्या करना है, Hostinger डॉट इन पे जाना है और आपको लॉगिन करना है, ठीक है। मैंने लॉगिन पर क्लिक किया और ये वाला पेज यहाँ पर खुल जाएगा। अब मैंने और मेरा ऑलरेडी लॉगिन है तो इस वजह से ये दिखा रहा है, ठीक है। मैं डायरेक्टली यहाँ पे आ गया। तो आप जैसे ही लॉगिन करोगे ना तो आपको ये नहीं दिखाएगा, आपको ये दिखाएगा, ठीक है। आपको ये वाला पेज दिखेगा, आपको टॉप में ये दिखाई देगा ऐड ए website. ये मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखी है तो ये नहीं दिखेगा आपको, आपको ये दिखेगा ऐड website करके, ठीक है। तो ऐड website पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर ऐड website पर क्लिक करना है। ऐड website पर क्लिक करोगे तो ये वाला पेज आपका खुल जाएगा। यहाँ पर आपका डोमेन डालना है जो अभी आपने रजिस्टर किया है। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, ये विद्युत मालाकर डॉट कॉम, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। तो ये आपको इस तरीके से यहाँ पे डोमेन यहाँ डालना है। पासवर्ड आप यहाँ पर जो आप चाहो वो पासवर्ड यहाँ पर आप डाल सकते हो। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ। आपको हर website, जैसे क्या है कि मेरा बिजनेस अकाउंट है, मैं बहुत सारी website होस्ट करूँगा, तो ये हर website के लिए अलग अलग पासवर्ड बनाने को बोलेगा, तो आप अलग अलग पासवर्ड यहाँ से बना सकते हो, ठीक है। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है। तो ये पासवर्ड मैंने यहाँ पर बना दिया। अब ये दिखा रहा है website क्रिएटेड सक्सेसफुली, है ना। अब मैं जाऊँगा होस्टिंग में, ठीक है। अब मैं होस्टिंग में जाऊंगा ना तो मुझे ये वाला जो मेरा डोमेन है वो यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। मुझे सिंपली क्या करना है, मैनेज पर क्लिक करना है। अब ये आपका जो होस्टिंग का जो सेटअप है वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपने होस्टिंग परचेस कर ली है और अब आपने डोमेन भी परचेस कर लिया है, लेकिन ये होस्टिंग अलग है, डोमेन अलग है। अब, अब, अब हमें इन दोनों को एक दूसरे से कनेक्ट करना है कि कोई भी अगर इस हमारे डोमेन पर जाता है विद्युत मालाकर डॉट कॉम पर, तो वो डोमेन यहाँ पर रखी हुई फाइल्स को एक्सेस कर दे, ठीक है। डोंट गेट कंफ्यूज्ड। अब मैं बारीकी से एक्सप्लेन करता हूँ कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। आपको डोमेन नेम्स में जाना है, जो हमारा डोमेन है उसको सिलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको करने होंगे आ, एक चीज़ होती है Nameservers करके, ठीक है। तो इसको आपको मॉडिफाई करना है। इसको मॉडिफाई करके आपको क्या लिखना है, आपको ये वाला मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में मैं ये दे दूंगा, आपको ये यहाँ पर लिखना है, ठीक है। N S one D N S parking dot com और यहाँ पर N S two D N S parking dot com, इन दोनों को आपको करना है अपडेट, ठीक है। तो ये जैसे ही आप करते हो तो क्या होता है, हमारी website जो है वो कनेक्ट हो जाती है, हमारा डो, डोमेन कनेक्ट हो जाता है हमारी होस्टिंग से। आपको सिर्फ इतना करना है। अब आप आपकी website को कैसे आ, उस पर फाइल्स डालेंगे, इससे हम आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा हम देख लेते हैं। हम हमारा ये जो डोमेन है, है ना, इस वाले डोमेन को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और इसको खोल के देख लेता हूँ। देखो अब मैं जैसे इसको खोलूंगा तो ये होस्टिंगर वाला पेज यहाँ पर दिखने लगा है। आ रही बात समझ में? अब हमें ये तो चाहिए नहीं, ठीक है, ये हमें नहीं चाहिए भैया, हमको हमारी पर्सनल website चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन आएगा फाइल मैनेजर का, तो आपको जाना है फाइल मैनेजर के अंदर, ठीक है। फाइल मैनेजर के अंदर आपको जाना है पब्लिक एच टी एम एल के अंदर, और यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पी एच पी होता है। तो ये वाला जो पेज आपको दिख रहा है ना, ये डिफ़ॉल्ट पी एच पी वाला पेज है। तो मैं इसको क्या करूँगा, मैं इस पेज को यहाँ से डिलीट कर दूंगा। ये मैंने डिलीट कर दिया, ठीक है। अब आपने जो भी पेज बनाया हो, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे एक मैं आ, पेज बना लेता हूँ index dot H T M L, इसको मैं रीनेम करता हूँ। अब आप ये जो रूट डायरेक्टरी में जो भी पेज को डालेंगे ना, उसका जो नाम है वो index dot H T M L ही होना चाहिए। अब मैं इसको open with Visual Studio Code कर लेता हूँ, ठीक है। विजुअल स्टूडियो कोड किया, यहाँ पर मैं एक नॉर्मल सा एच टी एम एल पेज बना देता हूँ। यहाँ पे एक एच वन लिख देता हूँ, दिस इज माय website, ठीक है। ये मैंने लिख दिया, इसको कर दिया मैंने सेव। मैं क्या करूँगा इसके बाद, इसको करूँगा यहाँ से ड्रैग और यहाँ आके कर दूंगा ड्रॉप, अपलोड करूँगा। ये मेरी फाइल यहाँ पर अपलोड हो गई और डिफ़ॉल्ट पेज जो है यहाँ आके रिफ्रेश करूँगा तो आप देखोगे दिस इज़ माय website. तो ये मेरी website जो है वो यहाँ पर लाइव हो गई है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। अब अगर आप चाहो कि यहाँ पर आपको पूरी website डालनी है, ठीक है, तो जितने भी आ, आप लोग डेवलपर्स हैं उन्हें पता है कि हमारी एक डायरेक्टरी होती है, हमारा एक सिस्टम होता है। मैं आपको बता देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ कि एक website को आपको अपलोड करके यहाँ पे बताता हूँ।
एक प्रैक्टिकल website. तो ये ये सारे असाइनमेंट्स हैं जो पर्सनल कोचिंग के स्टूडेंट करते हैं। तो अगर आपने पर्सनल कोचिंग अभी तक चेकआउट नहीं किया हो तो प्लीज़ चेकआउट करना, that will going to completely change your life. तो यहाँ पर एक ये स्टूडेंट है जिन्होंने website बनाई है। इसमें मैं क्या करूँगा, इसके अंदर जाकर ये जो फाइल्स हैं इन सभी को मैं सिलेक्ट करूँगा और इस सभी को सिलेक्ट करके मैं यहाँ आके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और यहाँ पर इसे कर दूंगा अपलोड। ठीक है, तो ये फाइल सारी फाइल्स यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, डॉक्यूमेंट पे जाऊँगा, इसे यहाँ पर रिफ़्रेश कर लूँगा। ठीक है, अब मैं जैसे रिफ़्रेश करूँगा तो जो website उन्होंने बनाई है, अब ये जूम हो गया है, इसको मैं अनजूम कर देता हूँ। तो जो website उन्होंने बनाई है वो ये website यहाँ पर कंप्लीटली दिखने लगेगी। ठीक है, तो ये कोई स्टूडेंट है जिन्होंने ये हीलो करके website बनाई है, कितनी अमेजिंग सी ये website है। ठीक है, और ये अगर हम इसको देखें तो it is completely responsive. Mobile पे भी अगर इसे खोलेंगे आप तो ये वैसा का वैसा दिखाई यहाँ पर देगा। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि आपको कैसे website को होस्ट करना है। बहुत बड़ा टास्क नहीं है। अगर आपको अभी भी कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट में अपनी क्वेरी, अपना क्वेश्चन टाइप करके मुझसे पूछ सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आप इस टाइप की और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और अगर आप पहली बार इस चैनल पे आ रहे हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो, बहुत अच्छा कंटेंट यहाँ पर आने वाला है। That's it for this video and I will see you in next video. Bye bye.